Hello dear friends, exam Guru ji में आपका स्वागत है। ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो जो है वो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट को पढ़कर आप उस टॉपिक के ऊपर वीडियो जो बना देंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। आज की जो हमारा टॉपिक है वो है फ्लड एंड रिवर। जो फ्लड एंड रिवर होता है, जो मीन डिटरिंग रिवर होता है, आपको पता है कि मैं यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, तो आपको इसके बारे में थोड़ा बहुत पता होना जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन पूछा गया कि temporary spur are also called. Temporary spur जो होता है उसका एक और नाम है, वो क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पे देखिए नाम से ही स्पष्ट है कि टेम्परेरी स्पर, तो इसको हम बोलते हैं बंड्स। ये एक टेम्परेरी है, लेकिन परमानेंट जो होता है वो बांध होता है, ये आपको पता होना चाहिए। एंड बैरेज जो होता है ये भी परमानेंट होता है, लेकिन ये दोनों क्या ये क्या होता है, बंड जो होता है ये टेम्परेरी स्ट्रक्चर होता है। तो ये टेम्परेरी स्ट्रक्चर जो होता है ये हर साल फ्लड के बाद बनाया जाता है। ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगर एक न्यूमेरिकल पूछा गया है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए न्यूमेरिकल बोल रहा है कि a flood of certain magnitude has a return period कितना है, 25 इयर्स। फ्लड जो है उसका सर्टेन मैग्नीट्यूड जो है, जो कि रिटर्न पीरियड जो है 25 इयर्स है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सीडेंस इज, जो प्रोबेबिलिटी होती है एक्सीड होने की वो कितनी है, 4%, 12% या फिर 16% या फिर 32%। तो प्रोबेबिलिटी जो होती है एक्सीड होने की उसको हम पी से डिनोट करते हैं। तो पी जो होता है एक बटे टी होता है। जो टी जो होता है ये रिटर्न पीरियड होता है। तो एक बटे पच्चीस जो होगा, आप इस तरह करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी जीरो पॉइंट जीरो फोर आएगा। तो अगर आप इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो zero point zero four into hundred आप करते हैं तो आपके पास फोर जो प्रोबेबिलिटी है वो फोर परसेंट आ जाएगी। ऑप्शन वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the main cause of meandering is due to. देखिए मीन डेयरिंग जो होती है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जो है एक दो बार पूछा गया है, तो इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना जरूरी है। तो मेन काउज क्या कारण होता है मीन डेयरिंग जो होता है, वो उसका कारण होता है कि extra turbulence generated by the excess of river sediment during floods. Extra turbulence जो होती है वो जनरेट की जाती है एक्सेस ऑफ रिवर सेडिमेंट जो होता है फ्लड के टाइम्स, तो वही उसका कारण होता है। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भाई मीन डेयरिंग जो होती है वो नदी, वो आप क्यों बनाते हैं।
ये आप इसलिए बनाते हैं जैसे मान चलो आपने नदी देखी होगी कभी ना कभी, तो उसके जो किनारे होते हैं वो ड्यूरिंग फ्लड के टाइम टूट जाते हैं, तो हमारी जो नदी होती है वो बहुत ही चौड़ी हो जाती है। तो उस सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए आप मीन डेयरिंग जो रिवर होती है वो बनाते हैं। सो, अगला हम क्वेश्चन देखते हैं, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए। क्वेश्चन बोल रहा था river training work is generally required when the river is. River training work जो होता है हमें तभी रिक्वायर्ड होता है जब द रिवर कौन सी होती है, रिवर ट्रेनिंग वर्क। देखिए अभी मैंने आपको ये क्वेश्चन बताया कि भाई वो मीन डेयरिंग टाइप की रिवर होती है। ऑप्शन वन हमें हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, space spacing between adjacent spur in river training work is generally kept between dash times the spur length. कितना आप रखते हैं, स्पेसिंग जो होती है वो कितनी आप रखते हैं? ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दो से ढाई हम रखते हैं, टाइम्स रखते हैं, दो से ढाई टाइम्स the spur length. जो स्पर लेंथ होती है उससे जो स्पेसिंग होती है दो से ढाई गुना हम रखते हैं। ये पॉइंट आप याद रखिए, एग्जाम में इसको लेकर क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि Sharda type fall was design to. Sharda type का एक फॉल होता है उसको हम डिज़ाइन करते हैं फॉर किसके लिए, किसको कम करने के लिए या फिर मेंटेन करने के लिए हम बनाते हैं। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए फॉल्स या फिर ड्रॉप्स जो होते हैं वो हम क्यों बनाते हैं। फॉल्स एंड ड्रॉप्स हम तब बनाते हैं जब हमारा जो नेचुरल ग्राउंड होता है, नेचुरल ग्राउंड है हमारे पास भाई, जो बेड स्लोप से क्या हो, बहुत ज़्यादा स्टीपर हो, तब जाकर हम बनाते हैं। नेचुरल स्लोप जो है वो स्टीपर बेड स्लोप से स्टीपर हो, तब आप फॉल्स या फिर ड्रॉप्स जो होते हैं वो बनाते हैं। तो यहाँ पर बोला कि वह शारदा टाइप का एक फॉल जो होता है हम उसको डिज़ाइन करते हैं ताकि वो जो डेप्थ होती है कटिंग की उसको कम कर सके, minimise the depth of cutting. Option one हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। ये शारदा टाइप का जो फॉल होता है ये बहुत ही इकोनॉमिकल टाइप का होता है, इकोनॉमिकल होता है। ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे, तो इसके बारे में भी आपको पता होना जरूरी है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर लिस्ट वन एंड लिस्ट टू से हमें मैच करना है कि भाई कौन सा किससे मैच हो रहा है। तो देखिए हमारे पास यहाँ पे कैनाल ड्रॉप्स दी गई है, ऑप्शन ए में बोल दिए कैनाल ड्रॉप्स। तो कैनाल ड्रॉप्स जो होती है वो बेड ग्रिड जो होता है उसको कंट्रोल करती है, एंड कैनाल ईज केप जो होता है ये क्या करती है, कंट्रोल करती है supply of full Supply control of full supply level जो होता है उसको कंट्रोल करती है। उसके बाद हमारे पास कैनाल क्रॉस रेगुलेटर जो होता है वो क्या कंट्रोल करती है, फ्लो की डेप्थ जो होती है उसको कंट्रोल करती है। एंड कैनाल आउटलेट जो होता है वो डिस्चार्ज जो होता है उसको कंट्रोल करती है। तो देखिए यहाँ से क्वेश्चन आपको बन सकता है, ये सारे पॉइंट जितने भी है वो इंपॉर्टेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको पता होनी चाहिए भाई कैनाल ड्रॉप्स जो होती है वो किसको कंट्रोल करती है, कैनाल स्केप जो होती है, canal cross regulator, canal outlet, तो इन सभी के बारे में आपको पता होगा तब आप एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो इनको आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, the ratio of tall wedge length to the valley length is called. तो इन दोनों का जो रेशियो होता है लेंथ का, उसको हम क्या बोलते हैं, साइनोसिटी हम उसको बोलते हैं, साइनोसिटी। ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। अगला जो क्वेश्चन है वो बोल रहा है कि भाई main cause of meandering is, meandering is का मेन काउजेस क्या होता है, मेन कारण क्या होता है। तो हमने पीछे भी क्वेश्चन में डिस्कस किया था कि भाई था extra turbulence generate by excess of river sediment during flood. तो ड्यूरिंग फ्लड के टाइम ही हम इसको बनाते हैं। ऑप्शन थर्ड हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है बोल रहा है कि mean water training works, water training, mean water training works जो होता है उसका क्या मीनिंग होता है, क्या मीन्स होता है, क्या उसका मतलब होता है कहने का। तो उसका ये मानी मतलब होता है कि training of sediment, training of sediment. Option third हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि the flood discharge Q in cubic में according to Dickin's formula is given by. Flood discharge जो होता है इन क्यूबिक में वो उसका फॉर्मूला क्या होता है, अकॉर्डिंग टू डिकन का फॉर्मूला जो है, तो डिकन के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड आंसर हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये अडॉप्ट किया जाता है जो नॉर्थन एरिया है इंडिया का, वहाँ पर ये वाला फॉर्मूला जो होता है वो अडॉप्ट किया जाता है, तो आपको इसके बारे में पता होना जरूरी है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि when a spur of short length is taken perpendicular to the bank it is only deflect the flow locally, hence it is called. उसको हम क्या बोलते हैं?
उसको हम बोलेंगे डिफ्लेक्टिंग स्पर। डिफ्लेक्ट कर रहा है तो डिफ्लेक्टिंग स्पर। देखिए क्वेश्चन में इसका आंसर जो है छिपा हुआ, अगर आपको पता नहीं है तो थोड़ा आप रिलेटेड करके भी आंसर जो है सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन बोल रहा है difference in level between the top of the canal bank and supply level in canal bank is term as. Difference बोल रहा है कि भाई top of bank, canal bank and जो सप्लाई लेवल होता है कैनाल का, उसका डिफरेंस जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं। तो इन दोनों का डिफरेंस जो होता है फ्री वोल्ट हम उसको बोलते हैं। वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the earthen embankment constructed parallel to the river at some suitable distance for flood protection are called. Earthen embankment जो आप बनाते हैं पैरेलल बनाते हैं river at some suitable distance for for flood की प्रोटेक्शन के लिए, उसको हम क्या बोलते हैं, लीव्स। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि meandering of river is due to. Meandering जो होती है नदी की वो ड्यू टू किसकी वजह से होती है, ड्यू टू, तो वो होती है erodibility of bed and bank of stream. इस क्वेश्चन में आंसर थर्ड हो जाएगा। इरोडिबिलिटी जो होती है bed and bank of stream की, उसकी वजह से मीन डेयरिंग ऑफ रिवर होती है। ये क्वेश्चन हम पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि गाइड बैंक जो होते हैं वो नदी में प्रोवाइड किए जाते हैं, ताकि क्यों प्रोवाइड किए जाते हैं, ताकि channelise the flow of river. ये हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, आपको पता ही है। अगला और last, the meandering pattern of river develop by. Meander जो पैटर्न है रिवर का वो डेवलप किया गया था किसके द्वारा, तो वो किया गया था डोमिनेंट जो डिस्चार्ज था उसके द्वारा। सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे मोस्ट एक्सपेक्टेड हमारे सतारह क्वेश्चन। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।